सावनेर शहर के गांधी पुतला स्थित प्रांगण में शहर के समस्त लोधी समाज बांधवों ने एकत्रित होकर वीरांगना रानी अवंतीबाई के छायाचित्र का विधिवत पूजन तथा केक काट कर जयंती हर्षोल्लास के साथ मनाई।
16 अगस्त 1831 को वीरांगना रानी अवंतीबाई का जन्म हुआ। युवावस्था में उनका विवाह रामगढ़ के राजकुमार विक्रमादित्य के साथ हुआ। युवावस्था में ही राजा विक्रमादित्य का निधन होने से तथा बच्चे छोटे होने से रानी अवंतीबाई पर रामगढ़ का राजपाट संभालने की जवाबदारी आई। इस समय देश पर अंग्रेजी हुकूमत का राज था। अंग्रेजी हुकूमत रामगढ़ को अपने अधीन करना चाहते थे, जो रानी अवंतीबाई को गवारा नहीं था, जिसके चलते उन्होंने अंग्रेजी हुकूमत से दो दो हाथ करने की ठान ली और अंग्रेजी सेनाओं को अनेकों बार युद्ध में हराया। इतिहासकार बताते हैं कि यहीं से अठारह सौ सत्तावन के क्रांति का दौर शुरू हुआ है। अंग्रेजी हुकूमत पर भारी पड़ रही वीरांगना रानी अवंतीबाई लोधी से बदला लेने हेतु एक बड़ी फौज के साथ उन्हें घेर लिया गया। लड़ाई के दौरान खुद को अंग्रेजों से घिरा देख रानी अवंतीबाई ने अंग्रेजों की गुलामी जीने से अच्छा अपने प्राणों की आहुति देना उचित समझकर अपनी ही तलवार अपने सीने में खोपकर देश की आजादी के लिए अपने प्राणों की आहुति देकर मातृभूमि के लिए बलिदान दिया। आज इसी महान पराक्रम अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की पुरोधा वीरांगना रानी अवंतीबाई लोधी की एक सौ तिरानवे जयंती समूचे देश में लोधी समाज बांधव बड़े ही उत्साह से मनाकर उनके शौर्य तथा बलिदान को नमन कर उन्हें याद करे हैं। भारत सरकार ने वीरांगना रानी अवंतीबाई लोधी के सम्मान में सन 1988 और 2001 में डाक टिकट जारी कर उनके बलिदान तथा शौर्य की गाथा जन जन तक पहुंचाने का कार्य किया। ऐसे महान बलिदानी वीर योद्धा वीरांगना रानी अवंतीबाई लोधी को उनके एक सौ चौरानवे जयंती पर समस्त लोधी समाज बांधवों ने एकत्रित आकर उनके छायाचित्र का विधिवत पूजन तथा केक काटकर उनका जन्म दिवस बड़े उत्साह से मनाया। इस अवसर पर मिट्ठू लाल कमाले, राजपूते गुरुजी, नरसिंह हजारी, पूर्व नगराध्यक्ष एडवोकेट अरविंद लोधी, एडवोकेट मनोज खंगारे, किशोर पटेल, डोमा साव सावजी प्रमुख रूप से उपस्थित थे। इस अवसर पर लोधी समाज के दिवंगत सभी समाज बांधवों की पावन आत्माओं को परमपिता परमेश्वर चिर शांति प्रदान करे, इस वास्ते उपस्थित सभी ने दो मिनट का मौन धारण कर श्रद्धांजलि दी। आयोजन का संचालन पूर्व नगर सेवक तेज सिंह सावजी ने तो आभार एडवोकेट दिनेश दमे ने माना। आयोजन के सफलतार्थ राजेश खंगारे, सोनू नवदिंगे, गोलू दही हंडे, चंदू कामदार, सचिन अकोने, राजू खांडे, अजय महाजन आदि ने परिश्रम लिया। INBCN NEWS के लिए सावनेर से किशोर ढूंढेरी की रिपोर्ट।